हाय एवरीवन, फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक से सौ तक की संख्या का वर्ग निकालने के लिए बताएंगे, वो भी ट्रिक से। तो आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा और आपको सारा कॉन्सेप्ट वैसे ही याद हो जाएगा जैसे आपको अपना नाम याद है। तो आप वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिएगा। जैसे आपको पूछा जा सकता है कि 25 का वर्ग कितना होगा, तो 25 का वर्ग कितना होता है पता है? 625 होता है। ठीक, आप लोग बोलते होंगे सर आप तो याद कर लिए होंगे, ऐसी बात नहीं है, इसको हमने ट्रिक के माध्यम से बनाए हैं। तो आप वीडियो को शुरू से देखते चलिए। जैसे पूछ देगा आपको 16 का वर्ग कितना होगा, तो 16 का वर्ग 256 होता है। कैसे होता है हम ट्रिक के माध्यम से बताएंगे, लेकिन आप लोग क्या करोगे, 16 गुना 16 करोगे, क्योंकि वर्ग संख्या निकालने का ऐसे जो विधि है कि उसी संख्या को गुना कर देते हैं जिस संख्या का पूछा जाता है, तो वर्ग निकल जाता है। वर्ग संख्या 16 गुना 16 करोगे 256 होगा। लेकिन हम आपको ट्रिक के माध्यम से बताएंगे, आपको रटने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे पूछ देगा आपको कि जैसे 32 का वर्ग कितना होगा, 32 का वर्ग कितना होगा, ठीक, तो यहाँ देखिए दो दूना चार, फिर दो दो तिया छः, छः दूनी बारह, बारह का दो और तीन तिया नौ, नौ एक दस, तो बत्तीस का जो वर्ग होगा दस सौ चौबीस होगा। यह भी हमने ट्रिक के माध्यम से ही बनाए हैं। ठीक, ऐसा नहीं कि बत्तीस गुना बत्तीस किए हैं, इसको ट्रिक के माध्यम से बनाए हैं। तो आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिए। चलिए प्रथम टाइप से आपको समझाते हैं। प्रथम टाइप में आएगा इकाई स्थान पर अगर किसी भी संख्या के इकाई स्थान पर अगर शून्य रहेगा, उसका वर्ग पूछेगा तो आप कैसे वर्ग निकालोगे। तो सिर्फ आप वीडियो को देखते रहिए, आपको सारा कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। जैसे टाइप वन में लेते हैं, टाइप वन में अगर इकाई अंक, इकाई अंक पर अगर शून्य हो, अगर इकाई अंक पर शून्य हो, जीरो हो, तो उसका वर्ग आप कैसे निकाल सकते हो। जैसे दस, दस का वर्ग पूछा जा सकता है, बीस का वर्ग पूछा जा सकता है, और गणित के लिए यह वर्ग निकालने के लिए सीखना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि ऐसे देखिए जैसे बत्तीस हुआ, बत्तीस का वर्ग अगर आप करोगे तो बत्तीस गुना बत्तीस करोगे। अगर ट्रिक आपको पता रहेगा तो ट्रिक के माध्यम से गुना भी नहीं करना पड़ेगा, लिख दोगे। तो इसीलिए ट्रिक के माध्यम से हम आपको बताएंगे, इसीलिए यह वीडियो लाए हैं। तो दस का वर्ग, बीस का वर्ग पूछ देगा, तीस का वर्ग पूछ देगा, यानी इकाई अंक पर क्या होना चाहिए, शून्य होना चाहिए। ठीक, ये टाइप वन में हम आपको समझा रहे हैं। जैसे चालीस का पूछ देगा, पचास का पूछ देगा, ठीक, साठ का पूछ देगा, सत्तर का पूछ देगा, अस्सी का पूछ देगा, ठीक, नब्बे का पूछेगा, एक सौ का भी पूछा जा सकता है, ठीक, दो सौ का भी पूछा जा सकता है। तो अगर इकाई स्थान पर क्या रहे, शून्य रहे, तो उसका उसका आप कैसे निकाल सकते हो वर्ग। अगर किसी भी संख्या के इकाई स्थान पर क्या रहे, शून्य रहे, तो उसका आप कैसे निकाल सकते हो वर्ग। तो देखिए इसमें कॉमन क्या है, सभी में शून्य है। कॉमन कॉमन क्या है, शून्य है। तो शून्य को आपको कुछ समय के लिए इग्नोर कर देना है। तो यहाँ देखिए क्या बचा, एक, तो एक का वर्ग एक ही। देखिए इसमें शून्य कितना है, एक है, तो आपको डबल करके लिख देना है। एक और शून्य है तो देखिए एक शून्य पहले लिख था ही, तो एक शून्य और एक शून्य कर दिए, यानी बढ़ा कर लिख दिए। तो दस का वर्ग कितना होता है, एक सौ, पता होगा। जैसे बीस है तो पहले शून्य को इग्नोर कीजिए, बचा क्या, दो, दो का वर्ग चार, ठीक, इसका दो गुना करके लिख दीजिए। यहाँ एक शून्य है और एक शून्य बढ़ा दीजिए तो कितना हो जाएगा, डबल शून्य, यानी बीस का वर्ग कितना होगा, चार सौ। यहाँ कितना हो जाएगा, नौ सौ। यहाँ कितना होगा, सोलह सौ। यहाँ कितना होगा, पच्चीस सौ। यहाँ कितना होगा, छत्तीस सौ। यहाँ कितना होगा, उनचास सौ। यहाँ कितना होगा, चौंसठ सौ। यहाँ कितना होगा, इक्यासी सौ। यहाँ देखिए यहाँ शून्य को इग्नोर कीजिए तो यहाँ बचा एक, एक का वर्ग एक ही, और यहाँ कितना है, दो शून्य है, दो शून्य और बढ़ा देना है तो चार शून्य होगा। यहाँ देखिए यहाँ चार दो, दो का वर्ग चार, यहाँ देखिए दो शून्य है तो दो शून्य और बढ़ाना है तो कितना हो जाएगा, चालीस हज़ार। दो सौ का वर्ग कितना होगा, चालीस हज़ार। तो आई होप टाइप वन समझ गए होंगे। यदि इकाई अंक पर अगर शून्य हो, ठीक, इकाई अंक पर क्या हो, शून्य हो, तो आप कैसे वर्ग निकाल सकते हो, समझ गए होंगे। अब टाइप टू को समझते हैं। अगर किसी भी संख्या के इकाई स्थान पर फाइव हो तो उसका कैसे वर्ग निकाला जाएगा। जैसे यहाँ पर देखिए इसमें सभी संख्या में इकाई स्थान पर क्या है, फाइव है, तो इसका वर्ग पूछा है तो देखिए हम निकालते हैं, ज़्यादा नहीं पाँच सेकेंड के अंदर निकल जाएगा। देखिए पहले क्या करना है, दाएं साइड से इकाई स्थान वाला का वर्ग कर देना है, तो पाँच का वर्ग होगा पच्चीस। देखिए उसके बाद क्या है, एक है, तो एक के बाद क्या होता है, एक के बाद वाला संख्या दो होता है, एक के बाद वाला संख्या दो होता है। तो क्या करना है, फिर एक के बाद वाले संख्या से गुणा कर देना है। ठीक, एक के बाद दो होता है तो दो गुना एक कीजिए, कितना होगा, दो गुना एक कीजिए तो दो ही होगा, तो यहाँ दो लिख सकते हैं। तो पंद्रह का जो वर्ग होगा दो सौ पच्चीस होगा। ये ट्रिक के साथ आपको समझाए। जैसे यहाँ पच्चीस है तो देखिए पाँच का वर्ग पच्चीस, दो के बाद क्या होता है तीन, तो तीन गुना दो कीजिए तो छः होगा, यानी छः सौ पच्चीस। पच्चीस का वर्ग कितना होगा छः सौ पच्चीस। देखिए पैंतीस है तो पहले देखिए इकाई अंक वाला का वर्ग कीजिए पच्चीस, फिर है तीन, तो तीन, तीन के बाद कौन सा अंक होता है चार, तो चार गुना तीन कीजिए बारह, तो पैंतीस का वर्ग बारह सौ पच्चीस होगा। यहाँ देखिए पैंतालीस का वर्ग पूछा है, पहले इकाई का पच्चीस, फिर यहाँ देखिए चार गुना पाँच कीजिए तो होगा बीस, ठीक। पैंतालीस का वर्ग कितना होगा बीस सौ पच्चीस। अब है यहाँ पचपन का वर्ग पूछा है तो पचपन का वर्ग कितना होगा, तो पचपन का वर्ग हो जाएगा पच्चीस छप्पन छः तीस, यानी तीस सौ पच्चीस हो जाएगा पचपन का वर्ग। यहाँ देखिए पैंसठ का वर्ग पूछा है तो पच्चीस और यहाँ एक सात छः गुना सात कीजिए सत्संग बयालीस, तो पैंसठ का वर्ग कितना होगा बयालीस सौ पच्चीस। तो आई होप टाइप दो को भी आप लोग समझ गए होंगे। अगर इकाई स्थान पर क्या रहेगा फाइव रहेगा, तो आप इस ट्रिक के माध्यम से वर्ग करके निकाल सकते हो। तो अब टाइप थ्री को समझते हैं, दो अंकों वाली संख्या का वर्ग कैसे निकालेंगे। जैसे तेईस का वर्ग कितना होगा, ठीक। तो देखिए यहाँ देखिए यहाँ तेईस जो बेस है और ऊपर जो दो पावर है यह घात हो जाएगा, ठीक। यहाँ देखिए पहले कॉन्सेप्ट को आपको समझाते हैं। तो देखिए यहाँ दो को ए मान लेते हैं और तीन को बी मान लेते हैं और सी को दो को सी मान लेते हैं, ठीक। कॉन्सेप्ट को पहले समझिए, ठीक। देखिए कॉन्सेप्ट क्या है, पहले क्या करना है आपको बी का वर्ग कर देना है, ठीक। फिर तीनों ए बी सी का गुणनफल, उसके बाद क्या करना है ए का वर्ग, आपको बस इतना ही करना है, ठीक, बस ये बन जाएगा। तो और यह जो क्रिया करना है आपको कैसे करना है, जब भी करना है दाएं साइड से। तो देखिए और वन टाइम वन डिजिट याद रखिएगा, वन टाइम दाएं साइड जो कीजिएगा, ठीक, शुरुआती अंक जो है उसमें जो क्रिया करना है वन टाइम वन डिजिट, मतलब एक बार में एक ही संख्या को आपको क्या करना है वर्क करना है, ठीक, शुरुआती तौर पर एक जो इकाई अंक पर रहेगा। समझ में आया ना। यहाँ ध्यान से देखिए, जैसे यहाँ तेईस का वर्ग पूछा है तो यहाँ ध्यान से देखिए इकाई अंक पर क्या है, यहाँ तीन है, तीन का वर्ग कीजिए पहले नौ होगा, ठीक, वन टाइम वन डिजिट।
एक ही संख्या का प्रयोग करना है। तीन तिया नौ, वाह, ठीक। उसके बाद देखिए इन तीनों का फिर क्या करना है, गुणनफल कर देना है, गुणा कर देना है। तीन नौ छः, छः दूनी बारह, बारह का दो, बाकी एक। फिर देखिए यहाँ पर दो है तो दो का वर्ग कितना होगा, चार, तो और चार, यहाँ एक बाकी था एक पाँच, यानी तेईस का वर्ग जो होगा पाँच सौ उनतीस होगा। तो I hope ये ट्रिक समझ में आया होगा। जैसे रहेगा आपको सोलह का वर्ग पूछ देगा, ठीक, शुरुआत में ही आपको निकाल के बताए थे। तो सोलह का यहाँ देखिए वन टाइम वन डिजिट, यहाँ देखिए यहाँ सोलह का वर्ग पूछा है तो देखिए पहले इकाई अंक वाला, तो छः का वर्ग छत्तीस, यानी छत्तीस का छः लिखेंगे, वन टाइम वन डिजिट का प्रयोग करेंगे, बाकी कितना बचा तीन। अब देखिए इन तीनों का गुणनफल यानी छः एक दो का गुणनफल कितना होगा, छः गुना एक तो छः ही, और छः गुना दो बारह, बारह और यहाँ बाकी कितना था तीन, तो बारह तीन पंद्रह, बाकी कितना बचा एक। फिर यहाँ देखिए फिर क्या करते हैं, एक का वर्ग अर्थात यहाँ एक है तो एक का वर्ग कितना होगा एक ही, तो और यहाँ एक पैचा था तो एक एक दो, यानी सोलह का वर्ग कितना होगा दो सौ छप्पन। आप इस तरह से किसी भी दो अंकों वाली संख्या का वर्ग निकाल सकते हैं। तो दोस्तों आपने दो अंकों वाली संख्या का वर्ग निकालने के लिए ट्रिक के साथ समझ गए होंगे। आपको नेक्स्ट वीडियो में हम तीन अंकों वाली संख्या का वर्ग निकालने के लिए बताएंगे। तो आप इस वीडियो पर ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दीजिएगा और अपने दोस्तों के बीच भी शेयर कीजिएगा, और आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।